हिंदू मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव जी जहां जहां स्वयं प्रकट हुए, उन्हीं बारह स्थानों को पवित्र ज्योतिर्लिंग के रूप में पूजा जाता है। सावन सोमवार के पावन अवसर पर जानते हैं बारह ज्योतिर्लिंग कौन से हैं। महाकालेश्वर, सोमनाथ, मल्लिकार्जुन, ओमकारेश्वर, केदारेश्वर, भीमाशंकर, विश्वेश्वर, त्र्यंबकेश्वर, बैजनाथ, नागेश्वर, रामेश्वर और घृष्णेश्वर। सावन के पहले सोमवार बात करते हैं उज्जैन में विराजे बाबा महाकाल की। महाकालेश्वर मंदिर madhyapradesh के उज्जैन जिले में स्थित है। उज्जैन का महाकाल मंदिर एकमात्र ऐसा ज्योतिर्लिंग है जो दक्षिणमुखी है। दक्षिण दिशा के स्वामी यमराज हैं, जिसे काल का स्वामी भी कहा जाता है, लेकिन बाबा महाकाल को कालों का काल कहा जाता है। महाकाल के भक्त कहते हैं, अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चांडाल का, काल भी उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल का। महाकाल मंदिर में प्रतिदिन भस्म आरती की जाती है। पहले जागृत शमशान चक्र तीर्थ से मुर्दे की ताजी भस्म से महाकाल का भस्म श्रृंगार व भस्म आरती की जाती थी। अब यह भस्म बछिया के गोबर के कंडे, पीपल के पत्ते, बेर के पेड़ की पत्तियां और पलाश को जलाकर भस्म तैयार कर कर की जाती है। आपको बता दें कि बाबा महाकाल की जब भस्म आरती की जाती है तो महिलाओं को नेत्र बंद करने को कहा जाता है, क्योंकि बाबा भस्म स्नान कर रहे होते हैं। भगवान महाकाल की आरती के बाद भगवान महाकाल का जल से, पंचामृत से अभिषेक किया जाता है। फिर उनका पारंपरिक तरीके से श्रृंगार होता है। हर साल सावन के महीने में मंदिर की परंपरा अनुसार श्रावण मास के प्रत्येक सोमवार तथा भादो मास में भादो कृष्ण अमावस्या तक जितने भी सोमवार आते हैं उन पर भगवान महाकाल की सवारी निकाली जाती है। कहा जाता है कि भगवान महाकाल उज्जैन के राजा हैं और वे उज्जैन नगरी के भ्रमण पर प्रजा के हालचाल जानने को निकलते हैं। महाकाल पालकी शिप्रा नदी के तट से यात्रा शुरू करने के बाद उज्जैन भ्रमण कर वापस मंदिर में लौटती है। उज्जैन के महाकाल से जुड़ी एक और अहम बात है कि उज्जैन में महाकाल ही राजा हैं। यहाँ पर कोई शाही या राजपद पर विराजमान व्यक्ति रात नहीं गुजार सकता। माना जाता है कि उज्जैन में विक्रमादित्य के बाद कोई भी राजा नहीं हुआ। माना जाता है कि उज्जैन में केवल एक ही राजा रह सकता है और महाकाल को यहाँ का राजा माना जाता है, इसीलिए कोई और राजा यहाँ पर नहीं ठहर सकता, जिस वजह से राजा भोज के काल से ही यहाँ पर किसी राजा ने रात नहीं गुजारी।
और इसी प्रथा को आज भी राजा यानी मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तक मानते हैं और यहाँ रात नहीं गुजारते। बाबा महाकाल की जय।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news.
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.